बचे वे कोशन हैं तो चार कंडिशन हैं बुक के इसाब से ठीक है यह 11th का ही कंडिशन है कि अगर दो लाइने पैरलर होती है ठीक है, टू लाइन्स आर पैरलर then their slopes are equal, M1 equal to M2 11th में भी था कि दो लाइने पैरलर होंगी एक का slope M1 है और दूसरे का slope M2 है ठीक है, तो इनका slope क्या होगा आपस में? equal, parallel lines का slope आपस में equal होता है parallel lines का slope क्या होता है, अपस में equal second condition यह है कि two lines are perpendicular एक line है इसका slope M1 है दूसरी line है इसका slope M2 है तो perpendicular में condition यह होती है M1 M2 minus 1, product of slope equal to minus 1 M1 M2 equal to minus 1, ठीक है? यह perpendicular की condition, यह conditions का use करना है हमें ठीक है? इसी के उपर जादे तर word में question आते है conditions के उपर, direct कम ही आता है कि equation निकालो या slope निकालो, conditions के उपर ही questions आते है ठीक है? यह चार condition है next, यह दोनों main condition है if any line parallel to x-axis, x-axis के line parallel है तो यह x-axis है, कोई line इसके parallel है x-axis के, ऐसे है, ठीक है? यह x-axis है, और यह line जो है इसके parallel है, तो parallel में dy बे dx 0 होता है slope क्या होता है? 0, slope of tangent is 0 dy में dx condition होती है parallel, any line parallel to x-axis parallel to x-axis x-axis के अगर parallel है, तो slope क्या होगा? 0 any line parallel to y-axis अब देखो, यह y-axis है और यह line है तो यह इसके parallel है तो parallel में, अगर y-axis के parallel है तो dy में dx का उल्टा dx upon dy, dx upon dy 0 के equal रखना है अगर x-axis के parallel है, तो dy बे dx 0 रखना है अगर y-axis के parallel है तो dy बे dx के जगा क्या करना है? dx upon dy, dx upon dy equal to 0 तो यह 4 condition है तो इसके उपर देखो, slowly slowly करो पहले जो questions आते हैं एक तो parallel to x-axis, parallel to y-axis आता है एक आता है equation of tangent निकालना जो कि line के parallel दिया होगा या line के perpendicular दिया होगा वो अगली वीडियो में discuss करेंगे ठीक है? पहले parallel to x-axis वाले देखो तो question है ncrt का इसमें point निकालना आएगा आपको find the point हमेशा ठीक है? find the point निकालना आएगा इसमें find the point find the point on the curve at which tangent are parallel to x-axis and parallel to y-axis ठीक है? figure से मैं समझा देता हूँ यह ellipse की equation है यह ellipse बन गया यह इस तरीके से बना हुआ है यह ज्यादा बड़ी value है ना तो y-axis पर ऐसे बनेगा ellipse ठीक है? ellipse बन गया यह इस तरीके से ellipse ठीक है? अब यह कह रहा है कि parallel to x-axis अग यहाँ पर tangent बन रहा है ऐसे यह x-axis के parallel है first condition में यह x-axis है इसके parallel हो गया ना यह line यह line है l tangent जो बनेगा और second part में यह कह रहा है कि ellipse जो है यह ellipse बन रहा है क्योंकि 25 बड़ा है ना force है ऐसे ठीक है? x-axis है यह y-axis यह जो tangent बनेगा ना इदर यह y-axis के parallel होगा ठीक है? तो दोनों case में point निकालना है जहाँ पर tangent वो बन रहा है जहाँ पर tangent जो बन रहा है वो parallel to x-axis है parallel to y-axis तो देखो यह अगर ऐसे है तो यह point निकालना जहाँ वो touch कर रहा है tangent को ठीक है? तो let इसको कैसे करते हैं मैंशा let point be x1 y1 let point be x1 और y1 मानना है अब यह curve दिया हुआ हुआ है x square upon 4 y square upon 25 x square का derivative करना है 2x upon 4 रहेगा y square का क्या होगा? 2y upon 25 साथ में dy पे dx क्योंकि है y में करम x में रहे 1 का 0 इस 2x y4 को इदर लेकर आओ minus 2x upon 4 2 से 2 कट जाएगा 25 इदर multiply में 25 को multiply में इदर लेकर जाओगे 25x y को इसके नीचे 4 के नीचे तो dy पे dx की value आजाएगी 25x upon में 4y ठीक है? 25x upon में 4y अब x1 y1 की value तो x की जगा x1 y की जगा y1 डाल दिया फर्स्ट पार्ट क्या है? पैरलेट टू x-axis पैरलेट टू x-axis पैरलेट टू x-axis की condition क्या होती है? dy पे dx 0 होता है तो dy पे dx यही आया है x1 equal to 0 x1 की value आ रही है 0 x1 कितना आ रहा है? 0 ठीक है? तो x1 0 आ गया x1 y1 जो है हमेशा given curve पे लाई करेगा जो curve होगा ना ellipse का जैसे माल लो ellipse बन रहा है ऐसे ellipse बन रहा है यह ellipse बन गया और यह tangent बन रहा है तो tangent तो यह ellipse को touch करता है यह आपर ellipse के उपर ही लाई करेगा यह x1 y1 कहां पे लाई करता है हमेशा given curve के उपर तो curve तो यह given है हमारा x2 upon 4 y2 25 equal to 1 x की जगा x1 का square y की जगा y1 का square क्योंकि x1 y1 लाई कहां पे कर रहा है curve के उपर तो x की जगा x1 का square upon 4 y की जगा y1 डाल दो x1 की value आई है 0 x1 0 डाल दिया तो यह सारा 0 हो जाएगा y1 square upon 25 25 इस तरफ multiply में और जब square हटेगा तो plus minus 5 तो पहला point तो यह आ रहा है 0 5 और 0 minus 5 second part है parallel to y axis parallel to y axis parallel to y axis में देखो dx upon dy 0 होता है parallel to x axis में dy by dx 0 और parallel to y axis में dy by dx का उल्टा dx upon dy 0 ठीक है तो dy by dx तो यह आया था minus 25 x1 4 y1 तो इसको उल्टा करोगे तो 4 y1 उपर आ जाएगा 25 x1 इदर 0 इसमें y1 0 आ रहा है तो x1 y1 हमेशे given curve पे लाई करता है तो x की जगा x1 का square upon 4 y1 का square upon 25 इकल to 1 यह यह न curve जो given है question में तो अब यहाँ पे y1 0 रखेंगे तो यह 0 हो जाएगा 4 उस तरफ multiply में 4 इदर multiply में x1 square equal to 4 x1 की value का आएगे plus minus 2 तो point यह आ रहा है 2 0 और minus 2 0 ठीक है 2 point आ जाएगे 2 0 और minus 2 0 एक और question देगो at what point on the curve curve यह given है x square y square minus 2 x and crt का question है minus 4 y plus 1 equal to 0 tangent parallel to x axis tangent parallel to x axis इसमें भी देखो parallel to x axis दिया हुआ है तो let point भी x1 y1 point को हमेशा जब भी point निकालना हो तो x1 y1 मान के करो अब x square का derivative 2 x y square का 2 y साथ में dy by dx x का 1 यहनि 2 आ जाएगा 4 y y का dy by dx 1 का 0 constant है ठीक है 4 y का dy by dx दो dy by dx की term यह है एक तो यह है और एक यह है इनको एक साथ रखेंगे जिनको dy by dx नहीं है उनको एक साथ रखेंगे तो यह रख लिया इसमें से इस तरफ गया minus 2 x minus 2 और यह इसके अपान में आ जाएगा 2 common लेके काट दिया x1 x minus 1 upon y minus 2 आ रहा है तो x1 y1 पे x की जगा x1 y की जगा y1 tangent parallel to x axis है dy by dx को क्या रखना है 0 तो dy by dx तो तुमारा यह आया रखा है देखो dy by dx क्या आया हुआ है यह x1 minus 1 upon y minus 1 2 इसको 0 के equal put कर दो तो 0 से multiply किया x1 minus 1 equal to 0 x1 की value आ रही है 1 और x1 y1 कहां पे लाई करेगा given curve पे यही है ना given curve तो जहाँ x है वहाँ x1 डाल दो जहाँ y है वहाँ y1 डाल दो तो x1 1 है y1 निकाल ले ना मैं दूसरा point तो 1 plus 1 2 आ गया 2 और minus 2 कड़ गया y1 common y1 minus 4 y1 0 है और y1 4 है तो एक point तो यह आएगा 10 x1 1 है 10 ले सकते हो और दूसरा point 1 और 4 तो यह answer है तो I will send some question based on parallel to x axis और parallel to y axis condition try to solve this question और अगले वीडियो में जो next video काफी important है उस type के question आएगे यह भी आता है board में जब tangent parallel दिया होगा line के और perpendicular दिया होगा line के ठीक है वो वीडियो में अगले वीडियो में कराएंगे slowly slowly करो इसको 6.3 सारा समझने वाला है इस वीडियो में इतना ही है ओके thank you very much